इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे जो यह रिशो दिया गया है उन दोनों नंबरों का उसको राइट करेंगे तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूं फस्ट नंबर ठीक है and ratio second number तो first number और second number का जो ratio है वो कितना दिया गया यहाँ पर यह दिया गया है 8 ratio 9 अभी हम क्या करते हैं इन दोनों का जो sum है ठीक है इन दोनों ratio terms का जो sum है उसको निकाल लेंगे तो यहाँ पर मैं write कर लेता हूं sum of ratio terms sum of ratio terms तो यह कितना आजाएगा यहाँ पर इन दोनों को add कर लेंगे 8 और 9 को तो 8 प्लस 9 यह आजाएगा 17 अभी क्या करते हैं जो यह sum दिया गया है उन दोन नंबरों का इसको write करते हैं तो sum of numbers sum of numbers तो यह कितना है यह है 153 तो first number निकालते हैं अभी तो यहाँ पर मैं write कर लेता हूँ first number तो first number का जो यहाँ पर ratio term है वो कितना है 8 है और इनका sum upon का आजाएगा 17 and multiply में उन दोनों का sum ठीक है ना दोनों number तो थे उनका sum तो यह है 153 17 9 जा 9 multiply 8 यह आजाएगा 72 ठीक है तो यह तो हमारा first number आगया अब इसी तरह से second number निकालेंगे तो यहाँ पर second number निकालेंगे तो second number का ratio term क्या है यह है 9 upon में 17 और उन दोनों number का sum ठीक है तो यह है 153 17 9 जा और 9 multiply 9 आजाएगा 51 ठीक है तो वो दोनों number है हमारे पास 72 और 81 जिनका ratio तो है 80 9 पर sum है 153 पर SIMD सुप्राइब लस्वटरी सुप्राइब लस्वटरी